हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam HELPER में। मैं हूं आपका दोस्त फ्यूचर Helper. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RRB clerk pre 14 अगस्त 5th shift का जो Exam कंप्लीट हो चुका है उसके हम बारे में बात करने वाले हैं। मैं खुद ही जाकर इस Exam को देकर आया हूँ। सेल्फ गिवन Analysis जो है आपको मिलने वाला है, बिल्कुल एक्यूरेट, आपको बिल्कुल बट एक से एक एक क्वेश्चन आपको बताया जाएगा किस लेवल का पूछा गया था और कट ऑफ क्या हो सकता है, क्या लेवल रहा था। साथ ही साथ हम देखिए RRB clerk pre fourth shift का भी इसमें Analysis करने वाले हैं। ठीक है, तो आपको नीचे कुछ दिख रहा होगा, जैसा कि आप देख सकते हैं डीआई के तो क्या ही कहने, मतलब अगर आप खुद भी देखे आए होंगे तो आपको पता चल गया चल चुका होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। ठीक है, इसके बाद देखिए हैवी ड्राइवर अर्थमेटिक, ठीक है ना, अगर आपने खुद भी Exam दिया है तो आप खुद भी इसे Analysis कर रहे होंगे कि मैं गलत नहीं बोल रहा हूँ। ठीक है, तो चलिए हम इस वीडियो में जो Analysis है उसको स्टार्ट करते हैं और साथ ही मैं लास्ट में आपको कट ऑफ Analysis भी बताने वाला हूँ, तो बने रहिएगा वीडियो पर। और अगर आपसे मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको आने वाले नोटिफिकेशन मिस ना कर पाएँ। आगे आने वाले समय में हम इसमें रिलेटेड कट ऑफ पूरा आरआरबी से और इसका रिजल्ट कब आएगा, साथ ही साथ मेंस की स्ट्रेटजी क्या होगी। मैंने खुद भी मेंस दिया था लास्ट ईयर, क्लर्क मैंने निकाला था, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, इसके लिए। तो चलिए मैथ्स हम Analysis करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं रीजनिंग की। तो देखिए रीजनिंग में आपका क्या पूछा गया है, 14 अगस्त 5th shift, ठीक है। तो देखिए 5 नंबर के आपके स्लॉक्स पूछे गए थे जो कि मॉडरेट लेवल आप कह सकते हो, क्योंकि इसमें only a few can never भी जैसी वर्डिंग देखने को मिली थी और जो है 3 3 4 4 जो है स्टेटमेंट इसमें देखने को मिली थी और काफ़ी कन्फ्यूजिंग जो है स्लॉक्स रहे थे। एक मेरा स्लॉक्स का मुझे लगता है डाउट में डाउट में लग रहा है मुझे एक स्लॉक्स, ठीक है। इसके बाद अगर हम देखें तो 6 नंबर का अल्फा न्यूमेरिक सीरीज़ पूछा गया था जो कि ईजी था। 5 नंबर की चाइनीज़ कोडिंग पूछी गई थी जो कि हैवी थी, यानी कि वो मतलब सिंगल तो एक एक क्वेश्चन साइज सिंगल था, बाकी में सब में दो दो किसी में तीन तीन वर्ड वर्ड का जो मतलब है वो पूछा जा रहा था। तो मतलब ये चाइनीज़ कोडिंग भी हैवी इसको बोल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद 3 नंबर का डायरेक्शन था जो कि मॉडरेट था, मतलब बन तो गया था ईजिली बट थोड़ा बड़ा था वो, है ना, उसको पैरा जो था वो बड़ा था। इसके बाद 2 से 3 मिसलेनियस के थे, एक शायद वर्ड फॉर्मेशन से था, ठीक है, और एक में जो है ऑड वन आउट करके छांटना था और एक स्टार्टिंग में ही क्वेश्चन आया होगा, उसमें जो है मतलब पहले उसको स्वर को वॉवल को चेंज करना था, फिर कॉन्सोनेंट को और राइट से फोर्थ बताना था, फोर्थ, ठीक है। तो इस तरीके से 2 से 3 मिसलेनियस थे। इसके बाद 19 से 20 नंबर की जो है आपकी पजल आई थी जिसमें 7 बॉक्स थे, 7 नॉर्थ रो में मेंबर थे और 3 वेट वेट को लेकर पजल थी, वेट के अकॉर्डिंग उन्हें अरेंज करना था और 3 इंटू टू मंथ और डेट दे रखे थे, ठीक है। तो ये सारा पूरा हमारा रीजनिंग का रहा था, ठीक है। रीजनिंग का अगर हम चाइनीज़ कोडिंग और बाकी स्लॉक छोड़ दें तो बाकी सब कुछ मतलब ईजी ही था, ठीक है ना। तो अगर हम सेफ अटैम्प्ट बात कर लें रीजनिंग की क्या रह सकता है, तो 33 प्लस अगर आपके अटैम्प्ट हैं रीजनिंग में तो बहुत ही आपका अच्छा जो है स्कोर माना जाएगा, ठीक है।
चलिए इसके बाद हम जो है मैथ्स का Analysis करने वाले हैं। तो मैथ्स में आप देखिए क्या क्या आया है, ठीक है, 14 अगस्त और 5th shift, ठीक है। तो देखिए सिंप्लीफिकेशन जो 12 थे बिल्कुल ईजी थे, मतलब ईजी थे, अगर आपने अच्छी प्रैक्टिस की है तो ईजी थे, वरना आपके लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाएंगे, क्योंकि उसमें काफ़ी जो क्वेश्चन थे मतलब वो थोड़े मतलब हैवी थे, मतलब हैवी कहने का मतलब कि अगर आपने दिमाग से काम नहीं लिया तो वो आपको हैवी पड़ सकते थे। मैंने बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर रखी थी, शायद मुझे ईजी लगे हों, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा ईजी थे। क्वाड्रेटिक 5 बिल्कुल ईजी थी, मतलब फैक्टर एक दो के शायद बड़े थे, बाकी के सिंपल थे, मतलब ठीक है, बिल्कुल ईजी थी, ठीक है। इसके बाद 12 नंबर का डी आई आया, देखिए बाकी शिफ्ट सारी शिफ्ट हुई है उसमें 10 का डी आई आ रहा है। इसमें देखिए 12 नंबर का डी आई पूछा गया, बार ग्राफ्स था और लाइन ग्राफ, देखिए लेंथी था, बहुत ज़्यादा लेंथी था, छः छः क्वेश्चन थे, एक दो क्वेश्चन को अगर छोड़ दें तो जो क्वेश्चन ही था वो ही तीन तीन चार चार लाइन में आ रहा था क्वेश्चन, मतलब काफ़ी ज़्यादा हैवी इसे हम बोल सकते हैं डी आई जो बार ग्राफ और लाइन ग्राफ था। लाइन ग्राफ जो था हमारा 5 क्लासेस को लेकर था, ठीक है, उसमें स्टूडेंट्स थे गर्ल्स प्लस बॉयज़, ठीक है। और जो बार ग्राफ था इसमें ए बी सी करके दे रखा था, 3 लोग हैं, 3 स्टोर थे जिनके द्वारा ऊन के कपड़े कुछ कपड़े बेचे जा रहे थे अक्टूबर और नवंबर में, दिसंबर में, अक्टूबर और दिसंबर में, ठीक है ना। तो अगर देखिए मैं एक अप्रोच बता देता हूँ आपको डी आई को सॉल्व करने की। अगर आपने बिल्कुल बार ग्राफ से गए होंगे तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगा होगा। तो मैंने क्या किया था इसमें, मैंने बिल्कुल ठीक है, मैंने क्या किया था इसमें, मैंने जो इसमें बार ग्राफ में डाटा था उसको मैंने टेबल में उसको उतार लिया था, ऐसे करके अक्टूबर नंबर लिखा, ए बी सी लिखा और टेबल में उतार लिया, तो मुझे खटखट से हो गया। लाइन ग्राफ में भी मैं सेम काम किया, मुझे लाइन पढ़ने की बार बार ज़रूरत नहीं थी, मैंने लिखा फर्स्ट सेकंड थर्ड और लाइन ग्राफ में उतारा और क्विकली मेरे आंसर हो गए थे, ठीक ना। तो इस, इस अप्रोच से मैंने जो है डी आई सॉल्व की थी, मेरी काफ़ी जल्दी ही डी आई सॉल्व हो सकती थी, ठीक है। इसके बाद 10 से 12 अर्थमेटिक थे जो कि मॉडरेट हम कह सकते हैं, 4-5 क्वेश्चन ईजी थे, बाकी के, बाकी के जो क्वेश्चन थे वो काफ़ी घुमा घुमा के उसमें पूछे गए थे अर्थमेटिक के, ठीक है। तो ये हमारा जो है मैथ्स का Analysis रहा, ठीक है। अगर हम मैथ्स में अगर सेफ अटैम्प्ट की बात करें तो अगर आप 30 प्लस बनाकर आ रहे हैं तो बहुत ही ज़्यादा आप अच्छे बनाकर आए हैं मैथ्स में, अगर मैथ्स को लेवल देखा जाए तो, ठीक है। चलिए तो इसके बाद हम जो है ओवरऑल एक कट ऑफ Analysis कर लेते हैं कि 5th shift जो पांचवी आपकी शिफ्ट थी उसका जो Analysis कट ऑफ है वो क्या रह सकता है। तो अगर आप 64 प्लस से बनाकर आए हैं और 72 के बीच में आपके जो है नंबर है तो बिल्कुल आप सेफ जोन में हैं, और आप कैटेगरी से हैं तो 60 से लेकर 68 तक आप बना के आए हैं तो आप बिल्कुल सेफ जोन में हैं, मैं ठीक है। अगर इसके बाद हम जो है विभिन्न विभिन्न माध्यमों से आपको Analysis करके बताएंगे, जिसके लिए आप वीडियो सब्सक्राइब कर लीजिए। और अभी हम 4th shift का भी Analysis देने वाले हैं, ठीक है। तो उस जो कट ऑफ बनाया जाएगा बिल्कुल सोच समझ के उसको 2-3 दिन में हम आपको एक वीडियो मिल जाएगा और रिजल्ट भी बता दूंगा, लास्ट ईयर क्या कट ऑफ था, इस साल क्या रह सकता है, पूरा हम डिटेल में कट ऑफ Analysis करने वाले हैं। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो अब मैं करता हूँ आपको 4th shift का Analysis कर देता हूँ जल्दी से।
तो जैसा कि आपको दिख रहा होगा 14 अगस्त 4th shift. देखिए जो 4th shift है ना वो आज की सबसे मुझे लगता है ईजी शिफ्ट है, क्योंकि जितने भी छात्रों से बात की वो बोल रहे हैं कि जो 4th shift है वो सबसे ईजी है। देखिए इसमें 5 नंबर का जो है आपको सिलॉक्स मिल जाता है, ईजी था। 5 नंबर का सिलॉक्स बिल्कुल अल्फा न्यूमेरिक सीरीज ईजी, इनइक्वलिटी भी देख लिया गया, ठीक है, तो बिल्कुल ईजी। ब्लड रिलेशन 2 3, अ, डिजिट लेटर था, 5 क्वेश्चन इससे भी आ गए भाई साहब, आप क्या चाहिए आपको, बिल्कुल ईजी था, ठीक है। इसके बाद 3 नंबर का जो है मिसलेनियस इसमें पूछा गए थे 3 क्वेश्चन। 15 नंबर की, मात्र 15 नंबर की पजल थी इसमें, 7 सर्कल इनसाइड, 8 पैरेलल होते और 7 मंथ दे रखे थे। मतलब इससे ज़्यादा क्या लोगे भाई, बिल्कुल मतलब हलवा पेपर था रीजनिंग का। अगर इसमें हम अटैम्प्ट की बात करें तो लगभग आप मान के चलिए 36 प्लस 37 प्लस भी आप कह सकते हैं, इसमें बिल्कुल सेफ अटैम्प्ट आपके माने जाएंगे। तो इसके बाद हम मैथ्स की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो मैथ्स आपको दिख रहा होगा, देखिए 14 अगस्त 4th shift, ठीक है। 15 सिंप्लीफिकेशन बिल्कुल ईजी, मिसिंग बिल्कुल ईजी थी 5 नंबर की, 10 नंबर का डीआई था जो कि बार ग्राफ और टेबल था, ठीक है। अगर मैंने ये Exam नहीं दिया है 4th shift वाला, मुझे Analysis कहीं से मिला है तो बाकी डीआई सिंपल था, मैं क्वेश्चन के बारे में कुछ नहीं बोलूँगा कैसा था, ठीक है ना। तो अब आप अगर आप मॉडरेट भी मानते हैं तो मान लीजिए, वैसे ईजी था, ठीक है, जैसे मैंने बात की। 10 नंबर का अर्थमेटिक था जो कि मॉडरेट आपका पूछा गया था, ठीक है। तो अगर हम मैथ्स के इसमें अगर कट अगर एक, अ, सेफ अटैम्प्ट की बात करें तो आप, अगर आप 32 प्लस या 30 प्लस भी करके आएँ तो बहुत अच्छा आपका अटैम्प्ट माना जाएगा, ठीक है। तो इसके अगर हम 4th shift का जो है अगर ओवरऑल एक कट ऑफ देखें 4th shift का, तो आप मान के चलिए इसका कट ऑफ बहुत जो है बहुत हाई रहने वाला है, 68 प्लस ही इसका कट ऑफ जो है जाने वाला है, बिल्कुल 68 से पिच-, कम से कम 76 आप मान के चलिए, 68 से 76 के बीच में इसका कट ऑफ रहने वाला है। और किसी किसी स्टेट में तो मुझे लगता है कि ये ऊपर निकल जाएगा इस 76 के भी, ठीक है ना। तो ये आपका कट ऑफ रहने वाला है। और मैं आपको एक बात बता दूं कि जो स्क्रॉलिंग होती है ना, स्क्रॉलिंग में आपको दिक्कत आई होगी बहुत ज़्यादा। मेरे जो शिफ्ट में Exam था उसके ये समझ लीजिए कि 80 क्वेश्चन है तो 80 में से लगभग लगभग 45 क्वेश्चन ऐसे थे जिसमें कि जो मुझे स्क्रॉल करना पड़ रहा था बहुत ज़्यादा, बिल्कुल नीचे नीचे क्वेश्चन आंसर दे रखे थे, बाकी सबके कभी एक पे या दो पे दे रखे, बाकी सबके नीचे आंसर दे रखे थे, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को यार वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे आने वाले दोनों में हम आपको कट ऑफ Analysis देने वाले हैं, रिजल्ट बताने वाले हैं कब आएगा, मेरी स्ट्रेटजी मेंस की क्या रहेगी ये भी बताने वाला हूँ, मैं कहाँ गलती हुई मुझसे मेंस में ये भी आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि आदमी गलतियों से ही सीखता है, ठीक है। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you. और इस वीडियो में बस इतना ही, आगे आने वाले वीडियो में हम मिलते हैं, तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।